Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। SSC MTS 2020 exam के लिए इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे, ग्रैंड स्लैम। ठीक है, तो 2020 में जितने भी ग्रैंड स्लैम हुए हैं उसके विजेता का नाम देखेंगे हम लोग। 2021 में जितना भी ग्रैंड स्लैम हुआ है उन सब के विनर का लिस्ट देखेंगे हम लोग। तो इस सेशन से आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन फिक्स है जो कि आएगा 110%, एक क्वेश्चन तो आएगा, क्योंकि स्पोर्ट्स का ये इंपॉर्टेंट इवेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है और आएगा ही आएगा। तो इसीलिए याद इसको कर लेना है आपको, ज़्यादा है नहीं तो इसको याद करके आप जाइएगा, आपको खुद फील होगा कि जो आज आप याद किए हैं एग्ज़ाम टाइम में ये आपको मार्क्स दिलाएगा। रेडी हैं? चलिए स्टार्ट करते हैं। तो कौन-कौन सा ग्रैंड स्लैम होता है? सबसे पहले होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, उसके बाद होता है फ्रेंच, थर्ड में आता है विंबलडन और फोर्थ में आता है यूएस ओपन। ठीक है, तो ऐसे आप देख सकते हैं अल्फ़ाबेट में पहले ए आता है तो ऑस्ट्रेलियन ओपन, उसके बाद अल्फ़ाबेट में एफ आता है तो फ्रेंच ओपन, तो ये तो सही है। उसके बाद आपका डब्लू आ जाएगा, फिर आपका यू आएगा, यहाँ पर थोड़ा चेंजेस है, तो इस सीक्वेंस को भी आप याद रखेंगे, पहले ऑस्ट्रेलियन, फिर फ्रेंच, तब विंबलडन, उसके बाद यूएस ओपन। कभी-कभी एग्जाम में क्वेश्चन घुमा के कैसे पूछता है, जैसे पूछेगा कि ऑस्ट्रेलियन ओपन जो होता है वो किस टाइप के कोर्ट पे खेला जाता है, hard court, soft court, green court, clay court, किस टाइप का। तो जो ऑस्ट्रेलियन है वो हार्ड कोर्ट्स पे खेला जाता है। फ्रेंच ओपन जो है वो क्ले कोर्ट पे खेला जाता है, विंबलडन ग्रास कोर्ट पे और यूएस ये भी हार्ड कोर्ट पे। तो ये ऑस्ट्रेलिया के और ऑस्ट्रेलिया और यूएस ये दोनों जो है हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है, और फ्रेंच ओपन ये क्ले में खेला जाता है और विंबलडन जो है ये ग्रास कोर्ट में खेला जाता है। ठीक है, ध्यान रहेगा। In grand slam there are five categories, पांच कैटेगरीज होते हैं। पहला होगा आपका मेन सिंगल, दूसरा होता है वुमेन सिंगल, तीसरा होता है मेंस डबल, चौथा होता है वुमेन्स डबल और पांचवा होता है मिक्स्ड डबल्स। तो जो एग्जाम में क्वेश्चन बनता है वो आपका मेन एंड वुमेन सिंगल से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, सबसे पहले हम देखेंगे ऑस्ट्रेलियन ओपन, क्योंकि आपको मालूम है कि ए के बाद क्या आता है, एफ आता है। सबसे पहले ऑस्ट्रेलियन, उसके बाद फ्रेंच और यहाँ पर फिर विंबलडन, उसके बाद यूएस। तो सबसे पहले ऑस्ट्रेलियन में देखेंगे कि ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 के विजेता का नाम। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि मेन सिंगल कौन है, तो मेन सिंगल किसने जीता है, नोवाक जोकोविच ने जीता है। वोमेन सिंगल किसने जीता है, नोआमी ओसाका ने जीता है। यहाँ से क्वेश्चन और भी कैसे बनते हैं, आपसे पूछ लेगा कि नोवाक जोकोविच किस देश के प्लेयर हैं, तो सर्बिया के ये प्लेयर है। और नोआमी ओसाका किसका है, जापान का ये प्लेयर है।
तो मेन सिंगल किसने जीता है? नोवाक जोकोविच ने जीता है। और वुमेन सिंगल किसने जीता है? नोआमी ओसाका ने। ध्यान देने वाली बात क्या है कि एन यहाँ भी है, एन यहाँ भी है, तो याद करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आना चाहिए। ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात आ जाए, ऑस्ट्रेलियन ओपन तो बस ध्यान रखना है एन और एन, नोवाक जोकोविच एंड नोआमी ओसाका। ये सर्बिया के प्लेयर हैं, ये जापान के प्लेयर हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 विनर हर साल होता है, इस साल भी हुआ और पिछले साल का भी इम्पोर्टेंट है, याद रखना ज़रूरी है। तो यहाँ भी मेन सिंगल किसने जीता है? नोवाक जोकोविच, जो कि सर्बिया के प्लेयर हैं। और वुमेन सिंगल किसने जीता है? सोफिया कैनिन ने जीता है, जो कि यूएस की प्लेयर हैं। तो ऑस्ट्रेलिया में मेन सिंगल 2021 का और 2020 का नोवाक जोकोविच ने ही जीता है। वुमेन सिंगल नोआमी ओसाका, लेकिन 2020 में सोफिया कैनिन ने जीता है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है फ्रेंच ओपन। फ्रेंच ओपन की बात करें, यहाँ भी नोवाक जोकोविच जो कि जो कि सर्बिया के प्लेयर हैं, उन्होंने जीता है मेन सिंगल। वुमेन सिंगल किसने जीता है? बारबोरा क्रेसिकोवा ने जीता है, ठीक है, क्रेसिकोवा ने जीता है। फ्रेंच ओपन टेनिस की बात करें 2020 के विनर की, तो मेन सिंगल राफेल नडाल ने जीता है, जो कि स्पेन के प्लेयर हैं। और वुमेन सिंगल की बात करें तो ईगा स्वेटेक जो है इन्होंने जीता है, जो कि पोलैंड की प्लेयर हैं। तो यहाँ पर आपने देखा कि ऑस्ट्रेलियन ओपन में भी मेन सिंगल नोवाक जोकोविच, फ्रेंच की बात करें यहाँ भी नोवाक जोकोविच ने जीता। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग विंबलडन ओपन 2021 का, ठीक है, यहाँ भी मेन सिंगल किसने जीता? नोवाक जोकोविच। तो आसान है आपको याद करना इस बार का ग्रैंड स्लैम का, क्यों? क्योंकि ऑस्ट्रेलियन ओपन भी बात करें नोवाक, फ्रेंच भी बात करें नोवाक, और विंबलडन की बात करें यहाँ भी नोवाक जोकोविच ने ही जीता है। और वुमेन सिंगल की बात करें तो एशले बार्टी जो कि ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर है, इन्होंने जीता। यूएस ओपन 2021 की बात करें तो यहाँ पर कुछ चेंजेस हुआ है। तो मेन सिंगल किसने जीता है? डैनियल ने जीता है। और वुमेन सिंगल किसने जीता है? इमा रादुकानु ने जीता है, ठीक है। अगर हम 2020 के विनर की बात करें तो यहाँ पर मेन सिंगल किसने जीता है? डोम, डोमिनिक थिएम ने जीता है। और वुमेन सिंगल नोआमी ओसाका जो कि जापान की प्लेयर है उन्होंने जीता है। तो समझ में आ गया आपको कि ऑस्ट्रेलियन ओपन मेन सिंगल की बात करें नोवाक, फ्रेंच की बात करें नोवाक, विंबलडन की बात करें नोवाक, और यूएस की बात करें तो डैनियल ने जीता है, ठीक है, याद रहेगा आपको। तो इतना ही आपको याद करना है, ठीक है। और इस पीडीएफ को आप डाउनलोड कर लीजिएगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। और ये मैं आपको 110% एश्योर करता हूँ आपको कि इस पीडीएफ से क्वेश्चन आएगा ही आएगा।
ठीक है, क्योंकि इंपॉर्टेंट होता है टेनिस का ये ग्रैंड स्लैम जिससे क्वेश्चन एग्जाम में आता है। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए आपको क्या करना है, दबा के लाइक ठोकना है, ठीक है, कमेंट करना है और शेयर करते रहना है आपको। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।